नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। आपके साथ मैं पूनम। खालिस्तानी आतंकी हरदीप सिंह निज्जर की हत्या के मुद्दे पर भारत और कनाडा के बीच तनाव बढ़ता जा रहा है। कनाडा में मौजूद भारत के वीज़ा एप्लीकेशन सेंटर ने गुरुवार को कनाडा के लोगों के लिए वीज़ा सेवाएं सस्पेंड कर दी हैं। भारतीय विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने गुरुवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा कि कनाडा में हमारे डिप्लोमेटिक यूनिट को धमकियां मिल रही हैं, वे अपना काम नहीं कर पा रहे हैं। यही वजह है कि वीज़ा सर्विस सस्पेंड की गई है। इससे पहले भारत के विदेश मंत्रालय ने बुधवार को कनाडा में रहने वाले अपने नागरिकों के लिए एडवाइजरी जारी की थी, जिसमें कहा गया था, कनाडा में जारी भारत विरोधी एक्टिविटीज़ के मद्देनज़र वहां रहने वाले या वहीं की यात्रा पर जाने वाले नागरिकों को सलाह दी जाती है कि वो बहुत सतर्कता से रहें। एडवाइजरी में कहा गया था, हालिया वक्त में देखा गया है कि कनाडा में मौजूद इंडियन डिप्लोमेट्स और इंडियन कम्युनिटी के एक खास तबके को धमकियां दी जा रही है। ये वो लोग हैं जो भारत विरोधी एजेंडे का विरोध करते हैं। कनाडा में बिगड़ते हुए सुरक्षा हालात के मद्देनज़र वहां मौजूद इंडियन स्टूडेंट्स को सबसे ज़्यादा सतर्क रहने की सलाह दी जाती है। भारत के विदेश मंत्रालय ने कहा था कि इंडियन कम्युनिटी और स्टूडेंट्स हाई कमीशन और कॉन्सुलेट्स की वेबसाइट पर शिकायत दर्ज करा रहे हैं। मंगलवार को कनाडा ने भी अपने नागरिकों को भारत के कुछ खास हिस्सों में न जाने के लिए एडवाइजरी जारी की थी। इसी के साथ बने रहे Asia News India के साथ। धन्यवाद।